क्या आप जानते हैं श्री कृष्ण के वंश का नाश उन्हीं के एक पुत्र के कारण हुआ? क्या आपको पता है एक अवतार पुरुष को किस तरह का पुत्र हुआ? लोहे के मुसल को जन्म देने वाले साम्ब कौन है और उसकी कहानी क्या है? उसका अंत कैसे हुआ? Mahabharata में कई रोचक पात्र हैं। उनमें श्री कृष्ण का पुत्र साम्ब की कथा और भी रोचक है। साम्ब को यदुवंश का नाशक माना जाता है। श्री कृष्ण वो महापुरुष हैं जिन्होंने द्वापर युग के उद्धार के लिए अवतार लिया। उन्होंने आज के गुजरात के तट पर देवशिल्पी विश्वकर्मा के द्वारा एक सुंदर द्वीप का निर्माण करवाकर उस पर शासन किया। उन्होंने लोक कल्याण के लिए कई कार्य किए। धर्म की विजय हो इस उद्देश्य से उन्होंने कुरुक्षेत्र युद्ध में पांडवों का पक्ष लिया, अपने विश्वरूप का दर्शन करवाया, संसार को भगवत गीता दी, भक्तों के आराध्य देवता बने। लेकिन इतने महान होने पर भी श्री कृष्ण की अंतिम दशा अत्यंत दयनीय थी। एक अवतार का उद्देश्य पूरा होने पर भगवान अपना शरीर त्याग देते हैं। अगर किसी भी कारण ऐसा नहीं हुआ तो उस अवतार का दैवत्व समाप्त हो जाता है, शरीर सामान्य बन जाता है। कुरुक्षेत्र युद्ध के बाद श्री कृष्ण की स्थिति कुछ ऐसी ही थी। उनके अवतार का अंत अत्यंत दीन स्थिति में हुई और इसका कारण था श्री कृष्ण के पुत्र के दुष्कर्म। ये गाथा बहुत से लोग नहीं जानते। आइए अब हम ये कहानी जान लेंगे। श्री कृष्ण यदुवंश के सर्वश्रेष्ठ थे, लेकिन उनके पुत्र साम्ब का जन्म कुलनाश के लिए ही हुआ। Mahabharata और भागवत में श्री कृष्ण के पुत्रों में साम्ब का नाम प्रमुख रूप से सुनाई देता है। युग के अंत के लिए श्री कृष्ण सारी तैयारियां कर चुके थे। वे जानते थे कि साम्ब कुलनाशक बनेगा, लेकिन फिर भी उन्होंने साम्ब को शिव भगवान से वरदान के रूप में प्राप्त किया। पिता संसार के शासक हैं, ये सोचकर साम्ब मनमानी करने लगा। उसने अपने पिता की प्रतिष्ठा की उपेक्षा करते हुए कई दुष्कर्म किए, मानो उसका जन्म पाप करने के लिए ही हुआ हो। ऐसा कह सकते हैं कि साम्ब ही यदुवंश का बड़ा शत्रु था। भगवान होने पर भी श्री कृष्ण एक सामान्य की तरह पुत्र प्रेम से बंध गए और साम्ब को सुधारने में विफल हो गए। श्री कृष्ण जानते थे कि कुरुक्षेत्र युद्ध के बाद किसी न किसी के द्वारा युग की समाप्ति होनी चाहिए और साम्ब उसके लिए ही जन्मा था। रामायण में रावण पर युद्ध के समय श्री राम की सहायता करने वाले प्रमुख शूरवीरों में से एक थे जाम्बवंत। युद्ध के समाप्त होने के पश्चात राम जी ने जामवंत को पास बुलाकर कोई वर मांगने के लिए कहा। संकोच करते ही जामवंत ने श्री राम के साथ मल्ल युद्ध करने की इच्छा प्रकट की, तो श्री राम ने वचन दिया कि उनकी इच्छा अगले जन्म में पूरी होगी।
इसी के अनुसार श्री कृष्ण के अवतार में शमंतक मणि की घटना घटित हुई। सत्राजित के पास शमंतक मणि थी। वो एक दिन अचानक से अदृश्य हो गई तो इसे चुराने का आरोप श्री कृष्ण पर लगा। मणि को वापस लाने श्री कृष्ण ने अरण्य में जाकर जाम्बवंत से युद्ध किया। इस तरह कृतयुग में श्री राम के रूप में दिए गए वरदान को द्वापर युग में श्री कृष्ण ने साकार किया और जामवंत को हराकर उनकी पुत्री जाम्बवती से उन्होंने परिणय कर लिया। जाम्बवती श्री कृष्ण की अष्ट पत्नियों में से एक थी। शेष पत्नियों को संतान हुई, लेकिन जाम्बवती को बहुत समय तक बच्चे नहीं हुए। वे संतान के लिए हर दिन शिव भगवान की पूजा करती थी। एक महर्षि ने कहा कि पति पत्नी दोनों मिलकर व्रत करेंगे तो संतान होगी। इस तरह श्री कृष्ण भी जाम्बवती के साथ व्रत में बैठ गए। चूँकि बुलाने वाले साक्षात विष्णु भगवान थे, शिवजी तुरंत प्रकट हो गए। उन्होंने श्री कृष्ण से पूछा कि सृष्टि को चलाने वाले भला मुझसे क्या चाहते हैं? तो विष्णु ने जवाब दिया कि शिव भगवान लयकार हैं और कुछ कार्य उन्हीं के द्वारा किए जा सकते हैं। भाग्य में जो लिखा होता है उसे होना ही चाहिए। भगवान को भी उसके आगे झुकना पड़ेगा। श्री कृष्ण ने ये भी कहा कि चूँकि मैंने मनुष्य का जन्म लिया, मुझे बंधन के अनुसार ही चलना होगा। जाम्बवती की इच्छा है कि आप जैसे पुत्र हो तो उसे वरदान में दे दो। फिर शिवजी ने सावधान करते हुए कहा कि मैं एक लयकार हूँ, अगर आप मेरे जैसे पुत्र चाहते हैं तो विध्वंस अनिवार्य होगा, जो आपके कुल हित के विरुद्ध होगा। तो श्री कृष्ण ने कहा कि यही विधि लिखित है। अंत में शिवजी को जाम्बवती को पुत्र का वरदान देना ही पड़ा। उनके अनुग्रह से जाम्बवती ने साम्ब को जन्म दिया। साम्ब का विध्वंस बचपन से ही शुरू हुआ। जाम्बवती की लाड़ के कारण साम्ब न बड़ों का आदर करता था और न ऋषियों का सम्मान। साम्ब को देखते ही लोग भयभीत हो जाते थे। दुर्योधन का पुत्र था लक्ष्मण कुमार और पुत्री थी लक्ष्मणा। एक बार दुर्योधन ने इन दोनों को युद्ध विद्याएँ सीखने अपने गुरु बलराम के पास द्वारका भेजा। लक्ष्मणा बहुत सुंदर थी। साम्ब उससे मोहित होकर उसके पीछे पड़ गया, उसे तंग करने लगा। लक्ष्मणा ये सब कुछ झेल नहीं पाई। वो बीच में ही हस्तिनापुर वापस चली गई। इससे साम्ब को ठेस पहुंचा। वो सही समय की प्रतीक्षा करता रहा। कुछ समय बाद सुयोधन ने लक्ष्मणा के स्वयंवर की घोषणा की। इस स्वयंवर में बहुत से राजकुमार आए। साम्ब लक्ष्मणा के तिरस्कार का प्रतिशोध लेना चाहता था, इसीलिए उसने लक्ष्मणा को स्वयंवर से उठा ले गया। तब दुर्योधन ने साम्ब को रोककर कारागार में डाल दिया। स्वयंवर रुक गया। उन दिनों अगर किसी कन्या का अपहरण होता तो उससे विवाह करने कोई आगे नहीं आता था। साम्ब की करतूत जानकर बलराम और श्री कृष्ण हस्तिनापुर आए। उन्होंने दुर्योधन को समझाकर लक्ष्मणा का विवाह साम्ब से करवाया। इस तरह श्री कृष्ण और दुर्योधन समधी बन गए। साम्ब का व्यवहार इतना नीच था कि वो श्री कृष्ण की पत्नियों को भी नहाते समय सताता था।
श्री कृष्ण ने क्रोधित होकर साम्ब को श्राप दिया कि उसे कुष्ठ रोग लगे तो साम्ब ने उनके पैरों पर गिरकर क्षमा मांगी। तब श्री कृष्ण ने उससे कहा कि सूर्य भगवान की आराधना करने से वो फिर से स्वस्थ बनेगा। पिता के सुझाव के अनुसार साम्ब ने चंद्रभागा नदी के किनारे सूर्य भगवान का मंदिर बनवाया और वहां बारह वर्ष तक तपस्या की। इसके बाद उसका रोग ठीक हो गया। ये वृत्तांत साम्ब पुराण में लिखा गया। साम्ब का कुष्ठ रोग पुष्य मास के शुक्ल पक्ष की दशमी के दिन ठीक हुआ। इसी दिन ओडिशा के कुछ प्रांतों में साम्ब दशमी मनाई जाती है। इतना सब कुछ होने के बावजूद भी साम्ब में कोई बदलाव नहीं आया। एक दिन उसने मदिरा पी ली। तभी श्री कृष्ण से बातचीत पूरी करके दुर्वासा महर्षि कुछ अन्य मुनियों के साथ बाहर आए। साम्ब ने उनका परिहास करना चाहा। उसने गर्भवती स्त्री के भेष में आकर मुनियों से पूछा कि उसे बच्चा होने वाला है या बच्ची। दुर्वासा महर्षि अपने क्रोध के कारण बहुत प्रसिद्ध थे। वे साम्ब का नाटक समझ गए। उन्होंने क्रोध में आकर श्राप दिया कि साम्ब के पेट से बच्चा या बच्ची नहीं बल्कि एक मुसल जन्मेगा जो उसके वंश का सर्वनाश करेगा। मुसल का मतलब है लोहे से बना लोढ़ा। शापवश साम्ब ने मुसल को जन्म दिया। मंत्रीगण ने मुसल को चूर्ण करके सागर में मिला देने का आदेश दिया, लेकिन मुसल का चूर्ण तट की ओर बहकर बांस के पौधों के रूप में उग गया। कुरुक्षेत्र का युद्ध समाप्त हो गया। गांधारी ने श्री कृष्ण को श्राप दिया कि छल और कपट से युद्ध जीतने के कारण और उनके पुत्र को मरवाने के कारण उनका वंश सर्वनाश हो जाएगा। दुर्वासा ऋषि ने भी साम्ब को इसी तरह का श्राप दिया था। कुरुक्षेत्र युद्ध की समाप्ति के कुछ दिन बाद यादव मदिरा पीकर बांस के पौधों के पास मंडराते रहे। उनमें साम्ब भी था। किसी न किसी वजह से एक बड़ा झगड़ा शुरू हो गया तो सभी ने बांस की लकड़ियों से एक दूसरे को मारकर मर गए। इसी झगड़े में साम्ब की भी मृत्यु हो गई। इससे पहले जब मुसल को चूर्ण किया जा रहा था तब एक छोटा सा टुकड़ा रह गया। इसे सागर में फेंक दिया गया। जरा नामक एक शिकारी को ये टुकड़ा मिला। उस तेज टुकड़े से जरा ने एक बाण बना लिया। एक दिन श्री कृष्ण अरण्य में विहार कर रहे थे। थकावट की वजह से उन्होंने एक पेड़ पर चढ़कर पैर हिलाते हुए आराम कर रहे थे। जरा को लगा कि वो किसी जानवर का सर था, तो उसने उस दिशा में बाण साधा और इस बाण की वजह से श्री कृष्ण के अवतार की समाप्ति हो गई। रामायण में श्री राम ने वाली को एक पेड़ के पीछे छुपकर मार गिराया। उसी कर्म का फल श्री कृष्ण ने द्वापर युग में झेला। वाली ही इस युग में जरा बनकर श्री कृष्ण की मृत्यु का कारण बना। इस घटना के कुछ समय पहले ठगों ने द्वारका को लूट लिया। उन्होंने श्री कृष्ण की अष्टपत्नियों का अपहरण भी किया तो अर्जुन ने उनको बचाकर हस्तिनापुर पहुंचाया। इसके बाद सुनामी जैसा उत्पात टूट पड़ा और द्वारका को सागर में डुबो दिया। तो फिर दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा का क्या हुआ? हमेशा किसी न किसी स्त्री से प्रणय में डूबा रहा साम्ब ने लक्ष्मणा की उपेक्षा की।
अभिमन्यु ने बलराम की पुत्री वत्सला से विवाह किया। वत्सला का एक और नाम था शशिरेखा। बलराम कभी नहीं चाहते कि कुरुक्षेत्र युद्ध हो। युद्ध के प्रारंभ होते ही बलराम ने पुत्री वत्सला और बहू लक्ष्मणा को साथ लेकर देशाटन पर चले गए। युद्ध के समाप्त होने के बाद वे द्वारका लौटे, लेकिन द्वारका के साथ साथ उन्होंने भी सागर गर्भ में डूबकर अपने अवतार को परिसमाप्त कर दिया। भगवान ने मनुष्य का अवतार लिया और मनुष्य जैसे जीना चाहा, लेकिन उनकी मृत्यु पुत्र के रूप में सामने आई। इस तरह साम्ब इतिहास में वंशनाशक और चरित्रहीन बनकर रह गया।